इनसान बड़े बड़े मकान बनाता है, बड़ी बड़ी दुकान बनाता है, कभी लोग कहते हैं कि सीसे का मकान बना तो लिया समय के हाथ में पत्थर नहीं देखा आपने, फिर भी कभी कभी ऐसा समय आता है कि घरों में पानी भर जाता है, और ये पानी बरसात में लोगों के रास्ते आने जाने में दिक्कत होती है पारिस के मौसम में काफी लोग को प्राब्लम्स हो रही है कि घर के आसपास पानी भर जाता है जिससे मच्छर मक्खी मच्छर पैदा हो जाते हैं और ये बिमारी फैलने का भी और रास्ते आबगवन का भय बना रहता है ये रास्ते में इस सारा पानी भर गया है दोस्तों देखिए कितना बड़ा मकान है सब कुछ है लेकिन आसपास पानी भर हुआ है लेकिन परसासन कोई सुनवाई नहीं करता है कि जगा जगा नालियां बनाई जाएं जिससे पानी का निकास हो जाए लेकिन कोई परसासन सासन इस बात पर ध्यान नहीं देता है लोग हैरान है परिशान है दिक्कतों में हैं सब जगा पानी भर हुआ बारिश की कारण तो इस पानी की निकासी के लिए नालियां बननी चाहिए दोस्तों तो एक लाइक तो बनता है कि आप देखें कि लोग की समश्याओं के लिए आवाज उठाएं सच का सामना करें कि लोग जो जीवन जी रहें बड़े महलों में बैठें लेकिन फिर भी परिशान है जगा जगा पानी भर चुका है दोस्तों इनकी नालियां बननी चाहिए जब कि यहां लोग बड़े बड़े लोग रहते हैं गरीब लोग भी रहते हैं लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही दोस्तों इस पानी के निकास के लिए नालियां बनना इसका रास्ता बनना बहुत जरूरी है ओके ब्रीबडी फ्रेंड्स आज की वीडियो में नहीं नेक्स्ट मिलते हैं फिर नई समस्याओं के साथ ओके नाइस ठैंक्स ठैंक्स यूर माई चैनल रहें लाइब वाच करें पर डे की समस्याओं के लिए ये परिशानियों दूसरों को देती हैं पानी की दिक्कत हैं उनको हम सामने लाते हैं जिद है सच फैलाने की ओके दोस्त ओके माई फ्रेंड्स ठैंक्स